साहिल को क्या लगता है कि राजनीति क्या है, मतलब राजनीति को कैसे देखते हैं?
बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन है।
कुछ कमियां बता पाए BJP की आप? ऐसी कौन सी चीज़ आपको लगती है कि जिसमें सुधार की ज़रूरत है? कोई एक ऐसी कोई चीज़ बताएं Vinod Bhayana में।
देखिए, मैं तो वही करता हूँ जो कोई भी एक बेटा अपने पिताजी के लिए, अपने जैसे कोई अगर व्यापारी है तो अपने पिताजी का हाथ बटाता है, अपने किसी की दुकान है तो अपने पिताजी की जितनी वो मदद कर पाता है करता है। तो मैं तो एक सिर्फ वही काम करता हूँ कि मैं अपने पिताजी की मदद कर पाऊँ। टोटल टोटल और टोटल श्रेय पिताजी को, श्री Vinod Bhayana जी को जाता है, जो उनकी मेहनत है, जो उनके अथक प्रयास होते हैं, जो उनका जनता के बीच में रहना होता है और हर आदमी को संतुष्ट करके भेजते हैं, तभी इतनी बड़ी मात्रा में वहाँ पर जनता इकट्ठी होती है। कि मेरे को चुनाव लड़ना है या कुछ भी है, ये सब परिस्थितियों पर छोड़ देते हैं, जैसा भगवान चाहेंगे, जैसे जनता चाहेगी वैसा करेंगे।
नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुकरा। आज पहली दफ़ा Hansi के विधायक विनोद भयाना, उनके पुत्र Sahil Bhayana हमारे साथ हैं। इनसे बातचीत करेंगे। इनको आपने तस्वीरों में देखा होगा, कार्यक्रम में देखा होगा और बहुत सी चीज़ें इनकी जो पर्दे के पीछे करते हैं आपके सामने भी आई होंगी, लेकिन ये खुद सामने पहली बार आ रहे हैं। साहिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हर पुत्र की इच्छा होती है और हर पिता की इच्छा होती है कि उनका बेटा भी राजनीति में आए। तो लोग जानना चाहते हैं Sahil Bhayana राजनीति में कब आ रहे हैं? सीधे सीधे अपरोक्ष रूप से तो आप आ रहे हैं, लेकिन सीधे तौर पर राजनीति में आपका दखल कब?
सर्वेश जी नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। सबसे पहले तो मैं आपको करेक्ट करना चाहूँगा कि मैं, आप कह रहे हैं कि मैं सामने कभी नहीं आया, मैं तो सारा दिन जनता के बीच में रहता हूँ, सारा दिन लोगों के हाँ, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है कि कभी इंटरव्यू के माध्यम से कैमरे के सामने नहीं आया, नहीं तो कैमरे के सामने भी आ ही जाते हैं।
कैमरे के सामने नहीं आए, क्योंकि लोग कहते हैं युवाओं का ज़माना है और जो लोग हैं, जो जब युवाओं की बात होती है तो नज़रें आपके ऊपर भी होती हैं कि Vinod Bhayana के बेटे Sahil Bhayana राजनीति में सीधे सीधे कब आ रहे हैं। सवाल फिर से रिपीट कर रहा हूँ।
नहीं, राजनीति में तो ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं कि मुझे आना है नहीं आना, ये सब परिस्थितियों पर डिपेंड करता है। अभी ऐसा कोई फैसला नहीं लिया कि मुझे राजनीति में आना भी है कि नहीं आना, ऐसा कोई अभी फैसला नहीं लिया हुआ है। तो सर
तो ये फैसला आप ही लेंगे, कोई और लेगा, इसके बारे में कोई पंचायत होगी, कहाँ से लिया जाएगा ये?
नहीं, अभी ऐसा मैं आपको जैसे बता रहा हूँ कि अभी टाइम ही नहीं है कुछ। अभी मेरी उम्र क्या है, मैं सिर्फ उनतीस साल का हूँ। अभी राजनीति में आने बहुत टाइम है, अगर आना
पच्चीस साल में दुष्यंत चौटाला लोकसभा के मेंबर बन गए थे, आप तो उनतीस के हो गए।
ठीक है, वो उनकी काबिलियत है। तो हम तो अभी लोगों के बीच में हैं, लोगों के बीच में जो भी हर संभव प्रयास करते हैं, जिसका जो भी काम करवा पाएँ। अभी नेगेटिव रूप से तो आप कह सकते हो राजनीति में है। तो आपका जो सीधा प्रश्न है कि चुनाव लड़ने का, तो ऐसा अभी कोई इस पर कोई विचार नहीं किया, और बाकी जैसा जनता चाहिए वैसा कर।
अच्छा, समझ आप भी कि मेरा इशारा किधर है। हालांकि मैंने डायरेक्ट नहीं कहा था कि आप चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, लेकिन आपने इसको समझ लिया तो इसका मतलब कहीं ना कहीं दिल में दिमाग में ख्याल तो है।
नहीं नहीं, ऐसा कोई दिल और दिमाग में कोई ख्याल नहीं है। नहीं, अगर तो ख्याल होता तो मैं आपको बहुत पहले कहता सर्वेश जी मेरा इंटरव्यू लो, मेरा इंटरव्यू लो। मैं कभी कभी भी ऐसा कोई ख्याल नहीं है कि मेरे को चुनाव लड़ना है या कुछ भी है। ये सब परिस्थितियों पर छोड़ देते हैं, जैसा भगवान चाहेंगे, जैसे जनता चाहेगी वैसा करेंगे।
साहिल को क्या लगता है कि राजनीति क्या है, मतलब राजनीति को कैसे देखते हैं?
बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन है कि राजनीति क्या है। देखो, राजनीति करने वालों के बड़े अलग-अलग नज़रिए होते हैं। मैं तो ये जो मैं जो मैंने मेरे घर में देखा है, जो मेरे पिताजी जो राजनीति करते हैं, जो मैंने बड़े करीब से देखा है, वो एक राजनीति है जनसेवा। वो उनका सुबह उठते हैं, उनका ध्येय होता है कि आज मैं कितने लोगों को संतुष्ट कर सकता हूँ, कितने लोगों का मैं काम कर सकता हूँ। वो सुबह से शाम तक बहुत मेहनत करते हैं, जो मैं देखता हूँ। तो मेरे लिए जो राजनीति के मायने हैं वो ये है जनसेवा है और बहुत ज़्यादा मेहनत करना है।
दो चीज़ें जो खास तौर पर आपने पिताजी से सीखी होंगी भयाना साहब से, क्योंकि दो बार वो विधायक रह चुके, सी पी एस रहे, सेकंड टाइम वो अब इस वक्त मौजूदा विधायक हैं। दो खास बातें आपको क्या लगती हैं जो उनके अंदर है और आप अडोप्ट कर चुके हैं, करना चाहते हैं?
देखो, जो उनके अंदर ख़ास बात है वो किसी भी इंसान के लिए अडॉप्ट करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है। जो उनका जो माइंडसेट है वो हमेशा ये रहता है कि मुझे लोगों का भला करना है, मुझे जनसेवा करनी है। उनका जो राजनीति करने का जो सबसे बड़ा कारण है वो जनसेवा है। वो उनका जो सबसे ज़्यादा वो रहता है कि भाई मैं लोगों की सेवा कैसे करूं, मैं लोगों के ज़्यादा से ज़्यादा काम कैसे आ सकूं, मैं लोगों के बीच में कैसे रहूं। तो एक ये बहुत बहुत मेहनत करते हैं कि मतलब सुबह उठते हैं और रात को सोने तक सिर्फ ये सोचते हैं कि जनता का भला कैसे हो, हमारे Hansi शहर का भला कैसे हो, Hansi हलके का भला कैसे हो, कहाँ से और ज़्यादा से ज़्यादा हम किसी को कैसे क्या फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। तो ये एक, एक आम इंसान के लिए सारी ज़िंदगी दूसरों के लिए न्यौछावर कर देना एक बहुत बड़ी बात है, जो मैं समझता हूँ कि किसी भी इंसान के लिए बहुत मुश्किल है। तो ये कि सीखने और बड़ी तारीफ़ के काबिल उनकी चीज़ है, जो हर राजनीतिक आदमी को जो एक किसी कहीं का भी प्रतिनिधित्व कर रहे हों तो उन्हें सीखनी चाहिए और बहुत ही मुश्किल बात है।
जब कोई व्यक्ति किसी ओहदे पे पहुंच जाता है, किसी मुकाम पे पहुंच जाता है या फिर कहें कि मुकाम हासिल कर लेता है, तो लोगों की उम्मीदें उसी तरह से बढ़ जाती हैं बहुत, और ये सभी की उम्मीदों पे खरा उतरना बड़ा मुश्किल होता है, सबके काम कर पाना बड़ा मुश्किल होता है। और जब उम्मीद लेके लोग आते हैं वो पूरे कई बार होते हैं, कई बार नहीं होते हैं। आप कैसे देखते हैं जो एक फरियादी आ रहा है आपके पास में, आप तो अक्सर देखते होंगे भयाना साहब के पास में लोग आते हैं, काफ़ी लंबी लाइन लगी होती है, जिनके काम हो जाते हैं वो ठीक है, वो थैंकलेस भी कई बार होते हैं लोग, लेकिन जिनके नहीं होते हैं उनको फिर आप कैसे देखते हैं?
देखिए, सौ के सौ काम कभी किसी के नहीं हुआ करते। मैं तो ये कहूँगा भगवान राम के राज्य में भी सौ की सौ परसेंट जनता संतुष्ट नहीं थी, खुश नहीं थी। उनमें भी लोग कमियां निकाल दिया करते थे, तो हम तो चीज़ ही क्या है, वो सतयुग था, आज कलयुग है। तो हमारा ये प्रयास रहता है, जो विधायक जी का जो प्रयास रहता है कि जो भी आपके द्वार पर आया है या जो भी न, द्वार पर नहीं आया है अगर, लेकिन किसी की जन समस्या हमें नज़र आ रही है तो उसके लिए प्रयास ज़रूर करो। काम हो ना हो वो काम के नेचर पे डिपेंड करता है और अगले का नसीब पे डिपेंड करता है। ये मैंने सीख, सीखा है और मैंने देखा है कि हर आदमी जो हमारे द्वार पर चल कर आया है, हमारे पास आया है, अपनी फरियाद लेकर आया है, उसके काम करने के लिए प्रयास जरूर करते हैं।
पिछले दिनों तिरंगा यात्रा भी निकाली विधायक साहब ने, आपके पिताश्री ने यात्रा निकाली, उसके पीछे का जो प्लान था, जो रूट था, जो मैप था, जो नक्शा था, जो आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू था, वो सारा Sahil Bhayana का था और बड़ी कामयाब सी वो एक यात्रा रही थी।
कितना जोर लगता है, कितनी बड़ी टीम इसके पीछे काम करती है?
देखिए, मैं तो वही करता हूँ जो कोई भी एक बेटा अपने पिताजी के लिए, अपने जैसे कोई अगर व्यापारी है तो अपने पिताजी का हाथ बटाता है, अपने किसी की दुकान है तो अपने पिताजी की जितनी वो मदद कर पाता है करता है। तो मैं तो एक सिर्फ वही काम करता हूँ कि मैं अपने पिताजी की मदद कर पाऊँ। टोटल टोटल और टोटल श्रेय पिताजी को, श्री Vinod Bhayana जी को जाता है, जो उनकी मेहनत है, जो उनके अथक प्रयास होते हैं, जो उनका जनता के बीच में रहना होता है और हर आदमी को संतुष्ट करके भेजते हैं, तभी इतनी बड़ी मात्रा में वहाँ पर जनता इकट्ठी होती है। जहाँ भी वो प्रोग्राम कर ले, चाहे वो पन्ना प्रमुख हो, चाहे वो तिरंगा यात्रा हो, चाहे वो किसी प्रकार का हो, ये लोगों का उनके प्रति स्नेह है और उनका लोगों के प्रति प्यार है, जो आपस में ये जो बॉन्डिंग है, इसी वजह से ये सब जो कार्यक्रम हुए जनता के आशीर्वाद से और उनकी मेहनत से ही सफल होते हैं।
ज़माना बदल रहा है, जैसे मैंने शुरू में भी कहा था कि चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो पार्टी भी चाहती है कि युवा आगे आएँ, युवाओं की सोच आगे आए या उनकी सोच को आगे तक पहुंचाया जाए। उसके लिए जाहिर सी बात है तैयार तो आप हो ही रहे हैं, आज नहीं तो कल हो जाएंगे। दूसरी बात ये थी कि BJP को कैसे देखते हैं? BJP के लोग पक्ष में भी होते हैं, खिलाफ भी होते हैं, मुखालफत भी होती है। इन दिनों जो चीज़ें चल रही हैं वो ये हैं कि भाई BJP सरकार हरियाणा में रिपीट कर रही है, दो बार से आगे तीसरी बार के लिए दाव खेलेगी। तो आपको लगता नहीं एंटी इनकम्बेंसी भी होती है? क्या कुछ करना चाहिए? आपके जहन में कुछ आते हैं या युवा जब आपसे मिलते हैं तो वो क्या बताते हैं, कुछ कमियां बता पाए BJP की आप?
देखो, अगर कोई पार्टी दस साल से अगर कहीं राज कर रही है, सत्ता में है, तो निश्चित तौर पर उसमें बहुत सारी अच्छाई हैं, तो लोगों ने उसको दो बार लगातार चुना है। और कमियां तो मैं क्या बताऊं, जो सरकार चलाते हैं उन्हें भली भांति पता है अगर किसी भी क्षेत्र में कमियां होती है। और भारतीय जनता पार्टी ऐसी पार्टी है जो ग्राउंड लेवल से थोड़े थोड़े टाइम में रिपोर्ट लेती रहती है कि भाई जो जो भी कमियां हैं ऊपर भेजी जाएं उसे। और हमने देखा है, हमने देखा है कि साल पहले जो कमी थी वो आज नहीं है, तो धीरे धीरे हर चीज़ का सुधार होता है। तो there is always कि भाई कुछ ना कुछ बेटर की हमेशा कोशिश रहती है भारतीय जनता पार्टी में। तो इसलिए बहुत अच्छी बात है जो ये पार्टी काम करती है, सरकार काम कर रही है, अच्छा काम कर रही है।
दो खूबसूरती कहें या फिर आप ये कहें कि क्वालिटीज़ मैंने पूछी थी Vinod Bhayana की, आपके पिताश्री की, जो आप अडॉप्ट करना चाहते हैं, आपने उनको बताया भी। आखिर मैं यही पूछूंगा कि ये ऐसी कौन सी चीज़ आपको लगती है कि जिसमें सुधार की ज़रूरत है? कोई एक ऐसी कोई चीज़ बताएं Vinod Bhayana में।
सुधार की तो देखो, मैं एक थोड़ा सा सेल्फिश बात कहूँगा इसमें कि वो परिवार को इतना टाइम नहीं दे पाते जितना <laughs> जनता के लिए टाइम है उनके पास, तो सुधार की जरूरत थोड़ा परिवार को थोड़ा और टाइम दे तो ज़्यादा अच्छी बात है।
शुक्रिया बात करने के लिए। तमाम सवालों के जवाब बड़े बखूबी दिए और लास्ट का जो सवाल था उसका जो जवाब आया कि परिवार को टाइम नहीं दे पाते, बड़ा डिप्लोमेटिक और बड़ा शानदार जवाब था। और ऐसे ऐसे युवा तुर्क राजनीति में आज नहीं तो कल आएंगे ज़रूर। और आप क्या सोचते हैं कमेंट करके खुल के बताएं। कुछ लोग कह भी रहे थे कि किसी दिन Sahil Bhayana से बात करें, तो आज हमने इनसे समय लिया था, बातचीत भी की है। आप इनके बारे में क्या सोचते हैं, इनकी शख्सियत को लेकर क्या सोचते हैं, इनके विचार को लेकर क्या सोचते हैं, आपके माइंडसेट में क्या चल रहा है, खुल के कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें और आप देखते रहें Ekmat Post.